भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह का एक और हिंदी गाना आने वाला है। उस गाने का नाम है माशाअल्लाह। जी हाँ, ऐसे ही क्यूरियोसिटी आपके मन में भी होगी, ऐसे ही क्यूरियोसिटी हमारे मन में भी थी जब सोशल मीडिया पर इस गाने को लेकर कई ज़्यादा बातें होने लगी। तब हमने सोचा कि क्यों नहीं इसकी पड़ताल की जाए और पता किया जाए कि क्या ऐसा गाना सही में पवन सिंह का आने वाला है। वैसे ये तो पता है कि पवन सिंह का दूसरा जो हिंदी SONG है वो पायल देव के साथ ही आएगा और आएगा ज़रूर, लेकिन माशाअल्लाह जो SONG है जिसके लिए सोशल मीडिया में इतना बज़ क्रिएट किया गया, क्या सही में ऐसा कोई गाना है जिस पर पवन सिंह और पायल देव ने इस गाने को गाया है, काम किया है? तो हम आपको बता दें कि ये सिर्फ सोशल मीडिया की कारस्तानी है। जी हाँ, पायल और पवन का गाना आएगा तो, लेकिन वो गाना माशाअल्लाह गाना नहीं होगा, ना ही उसके ऐसे कोई बोल होंगे। आपने देखा होगा कि पवन का SONG कमरिया हिला रही है जब आया था तो उसकी प्रमोशन कितने दिन पहले की गई थी? तकरीबन 10 से 15 दिन पहले। लेकिन क्या पवन और पवन की जो टीम है वो इतनी बड़ी पागल तो है नहीं कि गाना का टाइटल आपके सामने अभी रिलीज़ कर दे, लॉकडाउन से पहले रिलीज़ कर दे और अभी तक जबकि 4 महीने 5 महीने बीत चुके हैं वो गाना आए नहीं। जी हाँ, ये पूरी तरह से सोशल मीडिया की कारस्तानी है। पवन का ऐसा कोई गाना नहीं है, कोई बोल नहीं है गाने के। गाना आएगा ज़रूर, इसकी पुष्टि तो खुद पायल देव ने ही की है कि पवन सिंह के साथ उनका गाना दूसरा भी बहुत जल्द आएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल उसकी कोई सूचना नहीं है। जब से पवन ने हनुमान चालीसा गाई है अपनी धुन चैनल पर, उसके बाद से पवन और पायल और आदित्य देव के बीच बॉन्डिंग बहुत अच्छी हो गई है और उनके बीच का गाना आएगा ज़रूर, इस बात की पुष्टि हुई है क्योंकि ये दोनों लगातार काम कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। या 75 में आपने देखा होगा, जो यार 75 गाना पवन सिंह का आया है, उसमें आपने देखा होगा कि ये गाना यार 75 में म्यूज़िक आदित्य देव ने ही दिया है। जी हाँ, आदित्य देव पायल देव के भाई हैं, लेकिन अभी तक इन लोगों ने अपने दूसरे हिंदी SONG को प्रमोट करना शुरू नहीं किया है और ये भी नहीं बताया है ऑफिशियली कि ये गाना माशा अल्लाह नाम से होगा। ये तो सिर्फ सोशल मीडिया की सोची समझी कारस्तानी है। कुछ पीआरशिप भी होती है, लेकिन ऐसा कोई गाना नहीं है। जब भी पवन का सेकंड गाना आएगा हिंदी, हम आपको ज़रूर बताएंगे। और आपको ये भी बता दें कि वो गाना जस्ट म्यूज़िक पर ही आएगा। जी हाँ, ये कंफर्म है कि जस्ट म्यूज़िक पर ही पवन का दूसरा भी हिंदी SONG आएगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें subscribe करना बिल्कुल न भूलें।